Hello friends, LGR study के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम Economics का क्लास करने वाले हैं। ऑलरेडी हम Economics का दो क्लास कर चुके हैं। तो इस क्लास में हम आपके फर्स्ट बुक का सेकेंड चैप्टर जो है उपभोक्ता के व्यवहार का सिद्धांत, इसी चैप्टर को पढ़ेंगे और इस चैप्टर को हम चार भागों में पढ़ेंगे। तो आज आपका जो है फर्स्ट भाग यानी कि फर्स्ट क्लास होगा और इसलिए हम आपको कहना चाहेंगे कि वीडियो को सबसे पहले शेयर कर दीजिए ताकि आपके अन्य साथी के पास ये वीडियो पहुंच सके। और वीडियो यदि अच्छा लगे तो लास्ट में वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपके सब्जेक्ट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचेगा और आप तैयारी कर सकेंगे। तो आइए अब बात कर लेते हैं कि इस अध्याय में हम सीखेंगे क्या, क्या जानेंगे। तो इस अध्याय में जो हम अध्ययन करेंगे वो ये करेंगे कि अर्थव्यवस्था में पाई जाने वाली संसाधनों की कमी, क्या अर्थव्यवस्था में पाई जाने वाली संसाधनों की कमी की समस्या का एक उपभोक्ता के रूप में, क्या एक उपभोक्ता के दृष्टिकोण से जो है वो हम अध्ययन करेंगे। इस क्लास में जो हम टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं उस टॉपिक के बारे में सबसे पहले जान लेते हैं कि कौन-कौन सा टॉपिक है। तो फर्स्ट जो है वह है उपयोगिता का अर्थ, आखिर उपयोगिता जो है ये होता क्या है। दूसरा है उपयोगिता का मापन गणनावाचक दृष्टिकोण। थर्ड है कुल उपयोगिता एवं सीमांत उपयोगिता। और फोर्थ जो है वो है सीमांत उपयोगिता ह्रासमान। और लास्ट जो सबसे है आपका वो है मांग और मांग वक्र। क्या है? मांग और मांग वक्र। तो आइए सीधे टॉपिक पर चलते हैं। और फर्स्ट टॉपिक आपका जो है, जैसे कि हमने आपको बताया कि उपयोगिता का अर्थ, आखिर उपयोगिता जो है वो होता क्या है। तो अपनी दैनिक जीवन में जिस वस्तु से हम संतुष्ट हो सकें, हमारा मन संतुष्ट हो सके, उसे ही हम क्या कहेंगे? उपयोगिता कहेंगे। क्या है? एक वस्तु की उपयोगिता उसकी किसी आवश्यक को संतुष्ट करने की क्षमता है। क्या है? जैसा कि हमने आपको बताया उसी तरह से डिफिनीशन भी है। एक वस्तु की उपयोगिता जो है उसकी आवश्यकता को संतुष्ट करने की क्षमता है, यानी कि आपकी आवश्यकता को जो संतुष्ट करे वही क्या है? उपयोगिता है। और आपको बता दें उपभोक्ता का व्यवहार जो है वो तमाम प्रकार के सिद्धांतों को जन्म देता है। क्या करता है? उपभोक्ता का व्यवहार जो है वो तमाम प्रकार के सिद्धांतों को जन्म देता है। अब उपयोगिता की बात करें तो उपयोगिता वस्तु में निहित नहीं होती है। क्या होती है? उपयोगिता जो है वो वस्तु में नहीं निहित होती है, यह व्यक्ति पर निर्भर करती है। क्या? व्यक्ति पर निर्भर करती है। आपको लगता है समझ में नहीं आया, आया होगा कि हमने क्या कहा कि उपयोगिता वस्तु में निहित नहीं होती है। जैसा मान लीजिए आप यहाँ पर एक रोटी रख देते हैं और आपको भूख नहीं है, तो ये उपयोग के लिए, आपको संतुष्टि के लिए नहीं है। और यदि आपको भूख लगी हुई है तब आप रोटी से संतुष्ट होंगे। तो ये किस पर निर्भर करता है? ये व्यक्ति पर निर्भर करता है कि वो कौन सा चीज़ जो है उपयोग करे। जैसे कि आप समझ लीजिए कि अभी गर्मी है और गर्मी में जो है आप स्वेटर पहन सकते हैं, नहीं पहन सकते हैं, तो क्या है, आप इसका जो है स्वेटर का जो है उपयोग नहीं कर रहे हैं, इसलिए उपयोगिता आप पर निर्भर करती है। और यदि आप यहीं से कश्मीर चले जाएं तो वहाँ के लोगों को अभी किसकी आवश्यकता है, स्वेटर की आवश्यकता है, तो वो स्वेटर पहनना पसंद करेंगे। इसलिए उपयोगिता जो है वो व्यक्ति पर निर्भर करती है, किसी वस्तु पर नहीं। दूसरा एग्जाम्पल हम आपको देते हैं, जैसे आपको प्यास लगा हुआ है, यदि प्यास लगा हुआ है तभी आप पानी का उपयोग करेंगे। क्या करेंगे? पानी का उपयोग करेंगे। अन्यथा यदि आपको प्यास नहीं लगी हुई है तो आप पानी पी सकते हैं क्या? नहीं पी सकते हैं। वैसे ज़बरदस्ती तो कुछ हो सकता है, लेकिन जिस जिस चीज़ की हमें आवश्यकता होगी, व्यक्ति को जिस चीज़ की आवश्यकता होगी उसकी ही वो पूर्ति करेंगे। तो आप समझ गए होंगे कि उपयोगिता जो है किस पर निहित है, किस पर निर्भर करता है, व्यक्ति पर या फिर वस्तु पर। उपयोगिता के बारे में हम दूसरी बात ये करना चाहेंगे कि ये जो है स्थान सापेक्ष है। क्या है? स्थान सापेक्ष है। ये स्थान पर भी निर्भर करता है। जैसा कि हमने आपको बताया कि यहाँ से आप यदि अभी जम्मू कश्मीर चल जाते हैं तो वहाँ ठंड पड़ेगी और ठंड के हिसाब की वस्तु को आपको उपयोग करना है, जैसे हीटर, स्वेटर, ये सब। और यहाँ गर्मी आ गई है तो हम क्या किए हैं, स्वेटर को रख दिए हैं और ठंडी कपड़ा हम पहन रहे हैं, इसलिए ये स्थान सापेक्ष है। दूसरा ये समय सापेक्ष भी है, जिसका नाम है यूटिल्स। इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे कि आखिर यूटिल्स क्या होता है। तो अब आ जाइए, आ जाते हैं कि उपयोगिता का मापन गणनावाचक दृष्टिकोण क्या है। उपयोगिता का मापन गणनावाचक दृष्टिकोण। इस विश्लेषण की मान्यता है कि उपयोगिता एक स्तर को संख्याओं में व्यक्त किया जा सकता है। उपयोगिता का जो स्तर है उसे हम संख्याओं में व्यक्त कर सकते हैं और आगे इस पर हम चर्चा करेंगे, ग्राफ के माध्यम से भी हम आपको और तालिका के माध्यम से समझाएंगे। और जैसे एक आम हमें 30 इकाई उपयोगिता प्रदान करती है। एक आम जैसे आपने खाया तो उसे वो जो है आपको 30 इकाई उपयोगिता, जैसे कि एक रोटी खाए तो आपको 10 इकाई उपयोगिता प्राप्त होती है। उपयोगिता के स्तर को क्या कर सकते हैं हम, संख्याओं में व्यक्त कर सकते हैं। किस माध्यम से? इकाई के माध्यम से। आइए अब नेक्स्ट देख लेते हैं कुल उपयोगिता एवं सीमांत उपयोगिता। कुल उपयोगिता और सीमांत उपयोगिता क्या होता है? कुल उपयोगिता का मतलब जैसा कि यूटिल्स के बारे में हमने बताया तो टोटल यूटिल्स क्या हो गया, टोटल यूटिल्स हम इसको संक्षिप्त में टीयू कहेंगे। क्या कहेंगे? कुल उपयोगिता को हम संक्षिप्त में कोड में यानी कि हम टीयू कहेंगे। और इसके बारे में हम जान लेते हैं। कुल उपयोगिता जो है एक वस्तु की एक निश्चित मात्रा से प्राप्त उपयोगिता का योग है। क्या है कुल उपयोगिता? क्या है? एक वस्तु की निश्चित मात्रा से प्राप्त उपयोगिता, यानी कि आवश्यकता जितनी प्राप्त होती है एक वस्तु से उसे ही हम कुल उपयोगिता कहेंगे। और इसे तालिका के माध्यम से हम आपको तुरंत समझा रहे हैं, इससे अगले स्टेप में, तो आप पूरा अच्छी तरीके से समझा समझ जाएंगे कि कुल उपयोगिता क्या है। अब आ जाते हैं सीमांत उपयोगिता पर। क्या है सीमांत उपयोगिता? सीमांत उपयोगिता को हम एम यू से प्रदर्शित करते हैं, एम यू से इसको रिप्रेजेंट करते हैं। तो सीमांत उपयोगिता जो है कुल उपयोगिता में वह परिवर्तन है। क्या है? कुल उपयोगिता जो है, यानी कि एक वस्तु से आपको जितनी उपयोगिता मिली उसे कुल उपयोगिता कहेंगे, जो वस्तु की एक अतिरिक्त इकाई के उपभोग से प्राप्त होता है। क्या होता है? एक इकाई से प्राप्त होता है। यानी कि जैसे कि आप मान लिए पाँच रोटी खाए, कितना रोटी खाए आप? पाँच रोटी खाए, तो पाँच रोटी से आपको अलग-अलग उपयोगिता प्राप्त होगी। क्योंकि यदि आपको जोड़ों का भूख लगा हुआ है और फर्स्ट रोटी जब आप खाते हैं तो उससे बहुत ज़्यादा आपको संतुष्टि मिलती है, इसलिए इसमें सबसे अधिक आपको उपयोगिता मिली। जैसे इससे दस इकाई उपयोगिता आपको मिली। दूसरे में आप यदि खाते हैं तो उसमें आपको आठ इकाई, यानी कि थोड़ा जो है मन आपका भर गया है और इसलिए यहाँ पर थोड़ी कम उपयोगिता आपको हासिल हुई। और तीसरी में जो है आप मान लीजिए पाँच उपयोगिता आपको हासिल हुई, यानी कि दो रोटी आप ऑलरेडी खा चुके हैं तो उतना आप, आप यहाँ से भूखे भी रह सकते हैं, इसलिए इससे थोड़ा कम उतना आवश्यकता आपको रोटी की नहीं है, इसलिए पाँच इकाई आपको प्राप्त हुई। इससे भी अगला यदि आप खाते हैं तो यहाँ से चार प्राप्त होगी, इससे भी अगला यदि खाते हैं तो आपको एक प्राप्त होगी, और इससे अगला यदि आप खाते हैं यानी कि भरे हुए पेट में खाते हैं तो आपको जीरो इकाई उपयोगिता प्राप्त होगी। तो क्या इसको आइए हम सूत्र के रूप में समझते हैं। एम यू फिफ्थ, यहाँ पर फिफ्थ होना चाहिए, टी होगा प्लस नहीं होगा। एम यू फिफ्थ यानी कि जैसे कि पांच रोटी के बारे में बताया तो ये सीमांत उपयोगिता हो गया, और इसको हम किसमें, किससे हम रिप्रेजेंट करेंगे, एम यू से करेंगे। तो आइए इसके मूल रूप को हम देख लेते हैं। तो आपको कुल उपयोगिता निकालना है, जैसे क्या निकालना है, कुल उपयोगिता निकालना है, तो आपको सभी सीमांत उपयोगिता जो है उसको जोड़ना होगा, उसके बाद कुल उपयोगिता आप निकाल सकेंगे। जैसे टी यू, टी यू का मतलब हम आपको क्या कहें, टोटल यूटिलाइज। तो इसमें आपको M U first, M U second, M U third और एम यू एन, यानी कि जितना नंबर आपका रहे, फिफ्थ नंबर रहे, सिक्स रहे और इससे आगे रहे, एम यू को यदि हम पूरा जोड़ देते हैं, यानी कि सीमांत उपयोगिता को हम पूरा जोड़ देते हैं, तो उसे हम, हम क्या कहेंगे, कुल उपयोगिता कहेंगे। आइए अब मांग एवं वक्र का बात करते हैं। तो मांग एवं वक्र का बात जो है आपको लास्ट में यदि हम पढ़ाएंगे तो अधिक समझ में आएगा, इसलिए इसी क्लास के लास्ट में हम आपको क्या मांग एवं वक्र के बारे में बताएंगे, पूरे फिगर के हिसाब से बताएंगे तो आप अच्छी तरह समझ पाएंगे। अब आइए बात कर लेते हैं कुल उपयोगिता एवं सीमांत उपयोगिता को तालिका के माध्यम से हम समझते हैं।
तो जैसा कि आप देख रहे हैं कुल उपयोगिता एवं सीमांत उपयोगिता, तो इसको हम तालिका के माध्यम से आपको समझा रहे हैं। फर्स्ट कॉलम में सेब की इकाइयाँ, यानी कि आप जो सेब खाए उसकी इकाइयाँ, इसके बारे में हम बात करेंगे। दूसरा है कुल उपयोगिता, यानी कि आप जो सेब खाए उससे आपको कुल कितनी उपयोगिता प्राप्त हुई। और लास्ट जो है वो है सीमांत उपयोगिता। इन्हीं सब के बारे में हम पीछे बात कर रहे थे और अब आपको पूरे समझ में आ जाएगा कि कुल उपयोगिता एवं सीमांत उपयोगिता जो है वो क्या होता है। मान लीजिए आप कहीं सेब खाए हैं, क्या आप पहला सेब खाते हैं तो आपको कितना उपयोगिता मिलता है? तो सीमांत उपयोगिता जैसा कि हमने आपको बताया कि एक खाए तो कितना मिला, सेकंड खाए तो उससे थोड़ा कम, थर्ड खाए तो उससे थोड़ा कम, यानी कि आपको संतुष्टि होती गई और आपकी उपयोगिता इसी हिसाब से कमता गया। तो सबसे पहला सेब जब आप खाते हैं तो आपको 10 इकाइयाँ प्राप्त होती है। कितना इकाइयाँ प्राप्त होती है? 10 इकाइयाँ प्राप्त होती है। इसलिए कुल उपयोगिता कितना हो जाएगा? सभी सीमांत उपयोगिता का जो योग होता है उसे ही क्या कहेंगे? कुल उपयोगिता कहेंगे। तो यहाँ पर एक सेब में 10 इकाई आपको प्राप्त हुई है, तो कुल उपयोगिता यानी कि टोटल यूटिलिटी जो हो जाएगा वो 10 हो जाएगा। अब नेक्स्ट सेब की बात करते हैं, आप सेकेंड सेब खा रहे हैं जिसमें थोड़ा आपको कम उपयोगिता मिलेगा, क्योंकि जैसा कि हमने आपको बताया जैसे जैसे आप संतुष्ट होते जाएंगे आपके उपयोगिता की संख्या जो है वो कमती जाएगी। तो इसमें आपको 8 मिली, तो यहाँ पर कुल उपयोगिता कितना हो गया? 10 और प्लस 8, यानी कि कुल उपयोगिता जो आपका हो गया वो 18 हो गया। अब ऐसे ही आप थर्ड सेब को यानी कि तीसरे सेब को खाते हैं तो इसमें आपको उपयोगिता जो मिलती है वो 6 मिलती है। कितना मिलती है? कौन सी उपयोगिता 6 मिलती है? सीमांत उपयोगिता, यानी कि आपकी उपयोगिता जो मिल रही है वो सीमांत उपयोगिता जो मिल रही है वो 6 मिल रही है। और यहाँ तक आप तीसरे सेब को खा चुके हैं तो 6 मिला, तो इसलिए कुल उपयोगिता आप कितना ग्रहण कर चुके हैं? 24 कर चुके हैं। अब नेक्स्ट की बात करते हैं चौथे सेब की। चौथा सेब यदि आप खाते हैं तो उससे भी कम आपको उपयोगिता प्राप्त होगा, यानी कि सीमांत उपयोगिता प्राप्त होगा। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा? कुल उपयोगिता हो जाएगा 24 और 4 28। इसी तरह आप पांचवें सेब को यदि खाते हैं तो आपको दो, मात्र दो इकाइयाँ ही प्राप्त होगी। कितनी? दो इकाइयाँ ही, क्योंकि आप पूरे एकदम संतुष्ट हो चुके हैं और आप लास्ट स्टेज पर है, इसलिए यहाँ पर आपको कितनी मिली? दो इकाइयाँ ही मिली। तो आपका कुल इकाइयाँ जो यहाँ हो जाएगा वो हो जाएगा 30, यानी कि 28 और 2 30। अब बात कर लेते हैं, आप पूरी तरह संतुष्ट हो गए, जितनी आपकी संतुष्टि थी, जितना आपको खाना था उतना आप खा लिए, उतना इकाई आप प्राप्त कर चुके हैं, उपयोगिता उतना उपयोग कर चुके हैं। तो इसके बाद यदि आपको प्रेशर किया जाता है, जैसे आप कहीं बारात में जाते हैं तो आप खाए हुए पर भी लोग कहेंगे कि खाइए खाइए, तो ऐसी स्थिति में यदि हम खाते हैं तो उससे हमको फ़ायदा नहीं होता है, यानी कि संतुष्टि हम पहले ही संतुष्ट हो चुके हैं, इसलिए संतुष्टि जो है वो नहीं मिलती है। तो यहाँ से आपका जो है उस समय आपका जीरो मिलेगा, यानी कि जीरो मिलेगा। इससे आपको खराबी भी नहीं है, और फ़ायदा भी नहीं है, इसलिए आपको जो है वो सीमांत उपयोगिता मिलेगी, वो जीरो मिलेगी। और यहाँ पर जो ये हो जाएगा ये स्थिर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? स्थिर हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पर जीरो, तो तीस उपयोगिता आपको मिल चुका है और इससे अधिक आप प्राप्त कर रहे हैं, लेकिन इससे आपको कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है, तो इसलिए यहाँ पर कुल उपयोगिता जीरो जोड़ने पर भी आपका तीस ही होगा। अब बात कर लेते हैं, यदि आप इससे भी ज़्यादा खा लिए, सातवां सेब यदि आप खा लिए, इससे आपको खराबी हो सकता है, तो इसलिए आपका यहाँ पर उपयोगिता जो है, संतुष्टि जो है वो कम हो रहा है। क्या हो रहा है? कम हो रहा है संतुष्टि। तो यहाँ पर उपयोगिता अब घटने लगेगी। क्या होगी? उपयोगिता घटने लगेगी। और जैसे ही सीमांत उपयोगिता घटेगी तो कुल उपयोगिता में भी घटाव आएगा। और यहाँ पर माइनस दो हो गया, कितना आपको मिला? यानी कि आप असंतुष्ट हो गए, खाते खाते आप क्या हो गए? असंतुष्ट हो गए, आपको दिक्कत महसूस हो रहा है, तो इसलिए यहाँ पर आप माइनस में जा रहे हैं। तो माइनस दो यहाँ पर हो जाएगा तो कितना होगा? अट्ठाईस, कुल उपयोगिता अट्ठाईस। अब इसी को हम ग्राफ के माध्यम से समझते हैं। तो ग्राफ में जैसा कि आप देख रहे हैं एक्स अक्ष और वाई अक्ष, और इससे नीचे जो है जीरो से नीचे माइनस में जा रहा है, जैसा यहाँ पर हो रहा है वैसे ही। तो इसको हम ग्राफ के माध्यम से समझते हैं। इसमें हम बात कर लेते हैं बढ़ती कुल उपयोगिता की। किसकी? जैसे पहला सेब यदि आप खाते हैं तो आपको कितना मिला था? दस उपयोगिता मिला था, इसलिए ये ग्राफ यहाँ है दस, और इससे थोड़ा कम मिला तो इससे थोड़ा कम मिला, दूसरे सेब में आठ मिला, तो देखिए थोड़ा झुक करके ये गया है, थोड़ा झुक करके, और कितना हो गया यहाँ पर दस और आठ अट्ठारह, अट्ठारह हो गया। और इसके बाद वाला सेब जो आप खाते हैं उससे छः मिलता है आपको, तो छः मिलता है, इससे कुल उपयोगिता कितना हो गया? कुल उपयोगिता जो हो गया वो चौबीस हो गया। कितना हो गया? चौबीस। और इससे भी आप आगे खाते चले तो आपको कितना मिला? चार उपयोगिता मिला, तो ये कितना हो गया? अट्ठाईस। अट्ठाईस हो गया, यहाँ तक तो ठीक था। और अट्ठाईस के बाद तीस देख लीजिए। दूसरा जो है आप लास्ट जब खाते हैं, यानी कि पूरा जब संतुष्ट हो जाते हैं, तो दो मिला था आपका। कितना मिला था? दो मिला था आपको, तो इसलिए यहाँ पर कितना हो जाएगा? तीस। थोड़ा देखिए, थोड़ा थोड़ा आप झुक करके बढ़ रहा है। और जैसे ही ये हो गया, क्या हो गया, आप पूरे संतुष्ट हो गए, फिर भी आप खाए तो क्या हो गया, आपको जीरो मिला। क्या मिला? जीरो उपयोगिता मिला। और यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि लकीर बिल्कुल सीधा हो गया है, यानी कि एकदम स्थिर हो गया है। तो इसे ही हम क्या कहेंगे? स्थिर उपयोगिता कहेंगे। क्या कहेंगे? स्थिर उपयोगिता कहेंगे इसे ही। और यहाँ पर जो था ये बढ़ती हुई जो था, इसे हम धनात्मक उपयोगिता कहेंगे। इसके बारे में हम बात करेंगे अभी। और इसके बाद जो आप माइनस दो में ले गए, यानी कि खाने के बाद भी आप खा रहे हैं, तो माइनस दो में यहाँ पर देख लीजिए आपका पैराग्राफ जो है वो घट रहा है। कब? जब आप सातवां सेब खाए हैं उस समय आपका जो है उपयोगिता वो घट रहा है। यहाँ से देख रहे हैं इस तरह से आपका ग्राफ बना है, इस तरह से।
और अब आपको हम बता देते हैं, इतना तो समझ गए। अब समझने वाली बात ये होगी कि धनात्मक उपयोगिता किसे कहेंगे। तो धनात्मक उपयोगिता जैसे जैसे आप देख रहे हैं ग्राफ बढ़ रहा है, यहाँ तक जो है ग्राफ बढ़ते आ रहा है, दस से लेकर के और यहाँ पाँच यानी कि तीस तक, यानी कि एक से पाँच तक जो है आप संतुष्ट हो ही रहे हैं, यानी आपके मन को संतुष्टि की जरूरी अभी भी है, यानी कि भूख लगी हुई है, तो इसलिए यहाँ तक जो है ये धनात्मक हो जाएगा, उपयोगिता हम प्राप्त कर रहे हैं, बढ़ रहा है। और इसके बाद यहाँ जो है आपको जीरो उपयोगिता मिली थी, तो यहाँ देख रहे हैं कि ऐसे हो गया ग्राफ, एकदम सीधा हो गया। तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको कहेंगे स्थिर, स्थिर उपयोगिता। और इसके बाद यदि आपको खराबी कर रहा है, घट रहा है, तो यहाँ पर आकर के ये ऋणात्मक हो जाएगा, ऋणात्मक उपयोगिता। तो आप धनात्मक उपयोगिता और ऋणात्मक उपयोगिता साथ ही स्थिर उपयोगिता समझ गए होंगे। अब आगे बढ़ते हैं। जैसा कि हमने आपको बताया कि मांग वक्र और मांग तालिका पर हम चर्चा करेंगे और ये आगे पढ़ाएंगे, पीछे भी हम आपको थोड़ी चर्चा इस पर कर चुके हैं। तो आइए देख लेते हैं कि मांग वक्र आखिर होता क्या है। तो मांग वक्र जो है एक वस्तु की विभिन्न कीमतों, क्या एक वस्तु की विभिन्न कीमतों पर मांगी जाने वाली मात्राओं की रेखीय प्रस्तुति है। क्या है, एक वस्तु की विभिन्न कीमत, यानी कि, कि सभी वस्तु का जो कीमत है विभिन्न प्रकार का रहता है, और इस मांग को हम रेखा के रूप में यदि प्रदर्शित करेंगे तो इसे ही हम क्या कहेंगे, इसे ही कहेंगे मांग वक्र रेखा। क्या कहेंगे, मांग वक्र रेखा। तो आइए अब समझते हैं मांग वक्र रेखा होता क्या है। तो आपको बता दें कि आपकी मांग जिस तरह की रहेगी उस तरह ही आपकी कीमत भी होगी, यानी कि जिस चीज़ की ज़रूरत आपको जिस तरह से रहेगी आप ये सोच सकेंगे कि इतना खर्च करके हम इससे कितना फ़ायदा प्राप्त कर सकते हैं। तो इसे ही हम मांग वक्र रेखा के माध्यम से समझेंगे। तो आप यहाँ पर देख रहे होंगे वाई अक्ष और एक्स अक्ष को कीमत रुपये में क्या है, दस रुपया, बीस रुपया, तीस रुपया, पचास रुपया, और मांग रेखा जो है यानी कि आपको कितनी कीमत देने पर आपको फ़ायदा हो रहा है, इतने में हम यदि किसी वस्तु को खरीदते हैं तो उससे हमें फ़ायदा है या नहीं है, इसी को हम इस रेखा में दर्शाएंगे। मांग की मात्रा, जैसे कि आपको सबसे अधिक मांग है यानी कि बहुत ज़रूरी है किसी वस्तु का, तो आप क्या करेंगे, साठ रुपया में इसे खरीदेंगे। और यदि ज़रूरत नहीं है तो आप क्या करेंगे, इसे नहीं खरीदेंगे। तो इसलिए क्या करेंगे, आपको यदि बहुत ज़्यादा मांग है तो इसे क्या करेंगे, सबसे अधिक कीमत पर भी आप खरीद लेंगे। कहेंगे कि इससे हमें ज़रूरत बहुत ज़्यादा है इसका, तो इसे हम कितना भी कीमत लगे इसे खरीद लेंगे। और दूसरी आपको उससे यदि कम मांग की ज़रूरत है, इसको कम यूज का ज़रूरत है, तो आप क्या करेंगे, उससे कम कीमत में खरीदेंगे। उसी वस्तु की यदि आपको ज़रूरत नहीं है तो उससे कम यानी कि चालीस में आप या जितनी भी आपकी कीमत है उस हिसाब से खरीद सकते हैं। तालिका के हिसाब से हम आपको समझा रहे हैं और यदि उससे भी कम ज़रूरत होगी तो उससे भी आप कम कीमत में खरीदेंगे और उससे भी कम होगी तो उससे भी कम कीमत में खरीदेंगे। तो यही मांग वक्र पर इसको इस तरह से दर्शाया जाएगा। और मांग तालिका की बात कर लेते हैं तो मांग तालिका में आप देख रहे हैं मांगी गई मात्रा, मांगी गई मात्रा कितना है, पाँच है, और मांगी गई मात्रा पाँच है और कीमत कितना है, चालीस है। आपको मांग जो है वो कम हो रहा है और कीमत जो है बहुत ज़्यादा है, तो आप क्या करेंगे, इसे नहीं भी खरीदेंगे, छोड़ भी देंगे। और जैसे कि मांग जो है वो बीस है, कितना है, मांग बीस है और कीमत कितना है, तीस है, फिर भी आप संकोच करेंगे। लेकिन यदि मांग बहुत ज़्यादा है और कीमत भी कम है तो आप इसे क्या करेंगे, बहुत जल्द ही खरीद लेंगे। और उससे भी ज़्यादा मांग है और कीमत उससे भी कम है तो आप क्या करेंगे, फिर भी आप बहुत जल्दी खरीद लेंगे। लेकिन आपको यदि किसी की ज़रूरत बहुत कम है, यानी कि मांग की मात्रा जो है वो पाँच है और कीमत आपको चालीस लग रहा है, तो ऐसे में आप क्या करेंगे, नहीं खरीदेंगे। तो आइए अब बात कर लेते हैं सीमांत उपयोगिता ह्रासमान नियम। तो आप देख रहे हैं कि तालिका और चित्र के अध्ययन से यह निष्कर्ष निकलता है। आपने जो तालिका और चित्र देखा उससे यह निष्कर्ष निकलता है, जैसे जैसे हम किसी वस्तु का क्या कर रहे हैं, किसी वस्तु का एक से अधिक इकाइयों का उपभोग करते जाते हैं, उस वस्तु से प्राप्त होने वाली सीमांत उपयोगिता जो है वो घटती जाती है। जैसा कि हमने आपको बताया, आप पहला सेब खाए, दूसरा खाए तो उससे थोड़ा कम मिला, तीसरा खाए उससे भी कम मिला, चौथा खाए उससे भी कम मिला, तो उस तरह से उसकी उपयोगिता जो है वो क्या होती है, घटती जाती है। तो इसे हम क्या कहेंगे, वस्तु के उपभोग में वृद्धि के साथ गिरती हुई सीमांत उपयोगिता को ही हम ह्रासमान नियम कहते हैं। क्या कहेंगे, तो अब आप समझ लीजिए कि ह्रासमान नियम जो है वो किसे कहेंगे। तो वस्तु के उपभोग में वृद्धि के साथ गिरती हुई सीमांत उपयोगिता को ही हम ह्रासमान नियम कहेंगे। जैसे आपको बताया कि पहला खाएंगे, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, तो उस तरह से जो घटती हुई उपयोगिता है उसे ही हम ह्रासमान नियम कहेंगे। क्या कहेंगे, उस सिद्धांत को हम ह्रासमान नियम कहेंगे। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, मिलेंगे फिर नेक्स्ट क्लास में। तो तब तक हम आपको यही कहना चाहेंगे कि वीडियो यदि आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर तो कर ही दीजिए ताकि आपके साथ अन्य साथी भी इसका फ़ायदा उठा सके, और LGR Study को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आपके सब्जेक्ट का सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए और आप तैयारी कर सकें। बात करते हैं आगे Telegram चैनल की, तो आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, जहां से आप PDF प्राप्त कर सकते हैं LGR Study पर जो भी क्लास होता है उसका। LGR Study dot com पर जाकर के आप बहुत सारा नोट प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ मोबाइल ऐप पर जो है आप Online Test दे सकते हैं। जैसे कि आपका ये चैप्टर कंप्लीट होगा तो इसके बाद Online Test लिया जाएगा, इसका सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव कराने के बाद तो आपको फ्री Online Test जो होगा वो मोबाइल ऐप पर होगा, इसलिए आप इसको इंस्टॉल कर लीजिएगा। Thank you.